अस्सलाम वालेकुम जैसे मेरा नाम शहजाद अली जदवानी है। आज हम चैप्टर नंबर वन स्टार्ट कर रहे हैं इस बुक का और इस बुक को लिखा है हफीज़ संजरानी ने। आज जो चैप्टर है वो ग्रामर का चैप्टर है, ठीक है, हम ग्रामर पढ़ रहे हैं। ग्रामर हमें क्यों पढ़नी चाहिए? देखें, जब भी हम इंग्लिश इंग्लिश लिखते हैं या इंग्लिश बोलते हैं, ठीक है, हमें ये पता नहीं होता कि हम क्या सही भी लिख रहे हैं या सही बोल भी रहे हैं या कि नहीं। इसके लिए हमें क्या पढ़ना चाहिए? इसके लिए हमें ग्रामर पढ़नी चाहिए, उसके रूल्स पढ़ने चाहिए, ए, क्योंकि हम जो लिखते हैं ना वो सही लिख रहे हैं या नहीं वो हमें पता नहीं होता। तो ये हमें सारी चीज़ें जो पता चलती हैं वो ग्रामर से पता चलती हैं, ठीक है। सो इस वजह से हम ग्रामर को पढ़ते हैं, ठीक है। तो आ जाते हैं, हमारा पहला चैप्टर है, तो पहले चैप्टर में हम देख लें कि ग्रामर आखिर होती क्या है और ग्रामर का मतलब कि जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है। आ जाए फिर मैं हम ग्रामर की एक डेफिनेशन है मेरे पास लिखी हुई, हम उसमें जाते हैं तो उसमें हमें क्या मिलता है। What is grammar, grammar आखिर है क्या, ठीक है, ग्रामर है क्या और इसको क्यों पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए द स्ट्रक्चर, ठीक है, the structure and system of any language, क्या any language is called grammar, ठीक है। यहाँ पे देखें आप स्ट्रक्चर की मीनिंग भी आपको, स्ट्रक्चर की मीनिंग है बनावट, सिस्टम का मतलब होता है कानून, ठीक है। स्ट्रक्चर की मतलब होता है बनावट, सिस्टम का मतलब होता है कानून, ठीक है। मतलब कि किसी भी एनी लैंग्वेज का मतलब होता है किसी भी लैंग्वेज की बनावट और उसके कानून को हम क्या कहते हैं, इंग्लिश ग्रामर कहते हैं, ठीक है। फुल फॉर्म ऑफ ग्रामर क्या होता है, ठीक है, जी फॉर जनरल मतलब कि आम, आर फॉर रूल्स मतलब कि कायदे, ए फॉर एंड, एंड का मतलब होता है और, M for manner, manner means तरीके, ठीक है, या तरीका, एम फॉर मॉड्यूलेटेड, मॉड्यूलेटेड मतलब कि दुरुस्त करना या सही करना, ए फॉर अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग मतलब के मुताबिक, आर फॉर रीज़न, सबब के मुताबिक जो कायदे हैं या तरीके हम सेट करें उसे हम ग्रामर कहते हैं। अब देखिए ना, आप कोई भी सेंटेंस लिखेंगे तो उसमें आपको तो पता होना चाहिए ना कि इसमें जो कायदे हैं ग्रामर के, जो कानून हैं, उनको हमें फॉलो करके वो सेंटेंस लिखना चाहिए, ठीक है। तो ये सारे जो कायदे कानून हम जो पढ़ते हैं वो किस चीज़ में पढ़ते हैं, ग्रामर। आपका यहाँ फुल फॉर्म में ही पता चल जाएगा कि ग्रामर का अल्फाज आपको क्या कहता है, ठीक है। सो आज हमने जो ये चैप्टर नंबर पहला पढ़ा है वो ग्रामर के बारे में थोड़ी नॉलेज थी जो मैंने आपको दे दी है, ठीक है। ये मेरा आज का पहला वीडियो है जिसको मैंने बनाया है, ठीक है, मेहनत से बहुत बनाया और इसको मैंने रिकॉर्ड किया है। बस मेहरबानी करके मुझे सपोर्ट करें। मैं सिंधी में भी बनाता हूँ, उर्दू में भी बनाऊँगा। आज के आज के हिसाब से, ठीक है। और इंशाअल्लाह ताला ये बुक मैं आपको पूरा करवाऊँगा। उस उसके बाद भी मेरे पास बहुत बुक पड़े हैं। इंशाअल्लाह ताला हम इंग्लिश को कंटिन्यू रखेंगे, मैथ को कंटिन्यू रखेंगे और अगर आपकी सपोर्ट रही तो इंशाअल्लाह मैं बोर्ड पर आपको मतलब कि कंप्यूटर लैंग्वेजेस में सी सी प्लस प्लस और भी बहुत सी लैंग्वेजेस हैं, मैं वो भी पढ़ाऊँगा इंशाअल्लाह ताला। और कंप्यूटर के लिहाज से जो भी चीज़ें होंगी मैं इंशाअल्लाह आपको पढ़ाऊँगा। इंग्लिश, मैथ और भी बहुत से सब्जेक्ट हैं जो मैं उनको आपको पढ़ाऊँगा, लेकिन आपका मुझे इसमें सपोर्ट चाहिए। मेहरबानी, thank you and जज़ाकल्लाह।